नमस्कार दोस्तों आपका मेरे चैनल में स्वागत है पैगासस जासुसी मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में अगले हपते सुनवाई होगी सुकुरवार को चीप जस्टिस एनवी रमना की बैंच के सामने इस मामले को उठाया गया जिस पर चीप जस्टिस ने कहा कि वह अगले हपते इस मामले को सुनेंगे वरिष्ट वकील और कॉंग्रेस ने तक अपिल सिब्बल ने सुकुरवार को जस्टिस नमना के सामने इस मुद्ध को उठाया उन्होंने वरिष्ट पत्रकार एनवी राम द्वारा दाखिल याचका का जिक्र किया जिस पर चीप जस्टिस ने कहा कि वह अगले हपते इस मामले की सुनवाई करेंगे Supreme Court में दायर याचका में अपील की गई है कि पेगासस मामले की इस पक्ष जाच की जाए इस जाच की अगवाई Supreme Court का कोई मौजूदा या रिटार जज्ज करे आरोप है कि सरकारे एजन्सियों ने पेगासस इस्पाई वेर की मदद से पत्रकारों, जजों और अन्ने लोगों क की जासुसी की है। आपको बता दे कि अंतर राश्टे मीडिया दोरा इस मामले का खुलासा किया गया था। इस्राइली सॉप्ट्वेर पेगासस की मदद से भारत समेट दुनिया के कई देशों के पत्रकारों नेताओं और अन्य हस्तियों को निसाना बनाया गया था। इस द कारण है कि भारत में इस मसले पर लगातार हंगामा हो रहा है। आपको बता दे कि बीते दिन ही देश के करीब 500 हस्तियों ने चीप जस्तिस को इस मामले पर चिट्थी लिखी थी और निस्पक्ष जाच कराने की अपील की थी। इसके अलावा संसत के दोनों सद्रों में वि इपक्ष की मांग है कि सदन में इस विशेव पर चर्चा होनी चाहिए। वहीं भारत सरकार ने पेगासज जासुशी से जुड़े सभी आरूपों को नकार दिया है। इस वीडियो में इतना ही धन्यवाद।